देश की एकता और अखंडता का प्रतीक तिरंगा, जहां एक ओर समूचे विश्व में हिंदुस्तानी शौर्य की अलग पहचान रखता है, इसी जज्बे को अपने दिलों में संजोए जोधपुर के फलोदी में 36 कौम, चाहे हिंदू हो या मुस्लिम, सभी संगठनों ने एकजुट होकर शहर के मुख्य सड़क मार्ग पर तिरंगा यात्रा निकालकर एकता और अखंडता का परिचय दिया। 15 अगस्त को प्रतिवर्ष की भांति तिरंगा यात्रा की तैयारियों को लेकर सभी संगठनों ने एक जाजम पर बैठक कर बैठकर व्यवस्थाओं पर विचार विमर्श किया। वहीं प्रबुद्ध नागरिकों और युवाओं ने तिरंगा यात्रा कार्यक्रम के पोस्टर का विमोचन किया। सबसे बड़ी और गौर करने वाली बात यह है कि इस तिरंगा यात्रा की शुरुआत दिव्यांग पुष्प वर्षा के साथ करते हैं। इस तिरंगा यात्रा में किसी राजनीतिक पार्टी के नेताओं को तवज्जो नहीं दी जाती। जो भी कोई इस यात्रा में शामिल होता है वो एक साधारण हिंदुस्तानी के रूप में ही देशभक्ति का संदेश देता है।